नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे व्याख्याता पंचायत जीव विज्ञान भर्ती परीक्षा 2017 में पूछे गए जीव विज्ञान के प्रश्नों के बारे में। 2017 में जब यह एग्जाम हुआ था तो जीव विज्ञान से 100 प्रश्न पूछा गया था। पहला प्रश्न है, सिंगल सेल प्रोटीन है, ऑप्शन है सूक्ष्मजीव, एंजाइम, एंटीबायोटिक या टॉक्सिन। इसका सही उत्तर ऑप्शन ए सूक्ष्मजीव। सिंगल सेल प्रोटीन है सूक्ष्मजीव। खमीर, कवक, शैवाल, बैक्टीरिया ये सभी एकल कोशीय सूक्ष्मजीव है। अगला प्रश्न है, शरीर के आंतरिक पर्यावरण की बाह्य पर्यावरण से सुरक्षा कहलाती है। ऑप्शन है होमियोस्टेसिस, समस्थापन, परासरण नियंत्रण, ओस्मोस्टेसिस या क्लाइमेटोस्टेसिस। इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होमियोस्टेसिस समस्थापन। शरीर के आंतरिक पर्यावरण की बाह्य पर्यावरण से सुरक्षा कहलाती है होमियोस्टेसिस समस्थापन। कोशिकाएं जो ऊर्जा के लिए केवल ग्लूकोज के ऊपर निर्भर होती है। ऑप्शन है मांसपेशियों की कोशिकाएं, मस्तिष्क की कोशिकाएं, वृक्क की कोशिकाएं या यकृत की कोशिकाएं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मस्तिष्क की कोशिकाएं। कोशिकाएं जो ऊर्जा के लिए केवल ग्लूकोज के ऊपर निर्भर होती है वह है मस्तिष्क की कोशिकाएं। निम्न में से कौन स्टॉप अथवा टर्मिनेशन कोडान है, अर्थात पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला बनने की प्रक्रिया रोकने वाले। दिए गए ऑप्शन इसका सही उत्तर है option C U A A plus U G A plus U A G. अगला प्रश्न है, वायवीय संयोजक ऊतक जोड़ता है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी त्वचा व मांसपेशी को। वायवीय संयोजी ऊतक जोड़ता है त्वचा व मांसपेशी को। स्टेरॉयड हार्मोन जो ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म को नियमित करता है है। दिए गए ऑप्शन इसका सही उत्तर है option B cortisol. Steroid hormone जो ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म को नियमित करता है है कॉर्टिसोल। शीर्षस्थ विभज्योतक होता है। इसका सही उत्तर ऑप्शन ए प्राथमिक विभज्योतक। शीर्षस्थ विभज्योतक होता है प्राथमिक विभज्योतक। प्रकाशीय श्वसन में ग्लाइसिन से सीरीन का निर्माण निम्न में से किस कोशिकांग में होता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी माइटोकॉन्ड्रिया। प्रकाशीय श्वसन में ग्लाइसिन से सीरीन का निर्माण माइटोकॉन्ड्रिया कोशिकांग में होता है। निम्न में से कौन यूकेरियाट नहीं है? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी मोनेरा। बाकी तीनों ही प्रोटिस्टा, प्लांट्स और एनिमल्स, ये तीनों ही यूकेरियाट है। अगला प्रश्न है, ए बायोजेनेसिस अजैव उत्पत्तिवाद सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। इसका सही उत्तर ऑप्शन बी वान हेलमोंट ने। ए बायोजेनेसिस अजैव उत्पत्तिवाद सिद्धांत का प्रतिपादन किया था वान हेलमोंट ने। ट्रिप्सिन ऐसा एंजाइम होता है जो, दिए गए ऑप्शन इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी ग्रहणी में क्षारीय माध्यम में प्रोटीन्स को तोड़ता है। ट्रिप्सिन ऐसा एंजाइम होता है जो ग्रहणी में क्षारीय माध्यम में प्रोटीन्स को तोड़ता है। निम्न में से कौन से कथन सत्य है? तो दिए गए ऑप्शन में सत्य कथन है वह है ऑप्शन सी राइबोसोम के अवयव डीएनए द्वारा कोड की जाते हैं। एक एंटीबॉडी है, इसका सही उत्तर ऑप्शन बी एंटीजन को निष्क्रिय करने वाला मॉलिक्यूल। एक एंटीबॉडी है एंटीजन को निष्क्रिय करने वाला मॉलिक्यूल। द्वितीयक वृद्धि होती है। दिए गए ऑप्शन इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी द्विबीजपत्रीय तने एवं जड़ में। द्वितीयक वृद्धि होती है द्विबीजपत्रीय तने एवं जड़ में। रसारोहण हेतु वाष्पोत्सर्जन खिंचाव सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? इसके सही उत्तर ऑप्शन डी डिक्सन एवं जाली ने। रसारोहण हेतु वाष्पोत्सर्जन खिंचाव सिद्धांत का प्रतिपादन डिक्सन एवं जाली ने किया है। अगला प्रश्न है, निम्न में किन एक बीजीय पौधे के तने में द्वितीयक वृद्धि होती है? इसके सही उत्तर है option A Dracaena plus Yucca. Dracaena plus Yucca एक बीजी पौधे के तने में द्वितीयक वृद्धि होती है। निम्न में से कौन सा होमोलोगस अंग है? तो दिए गए ऑप्शन में होमोलोगस अंग है वह है ऑप्शन सी पक्षी के पंख तथा मनुष्य के हाथ, ये होमोलोगस अंग है। जब पर्णवृंत हरी एवं पत्तीनुमा संरचना में रूपांतरित हो जाता है तब इसे कहते हैं। दिए गए ऑप्शन में इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फिलोड। जब पर्णवृत्त हरी एवं पत्तीनुमा संरचना में रूपांतरित हो जाता है तब इसे कहते हैं फिलोड। नाइट्रोजन के जैविक स्थिरीकरण में N2 का अणु परिवर्तित किया जाता है। इसका सही उत्तर ऑप्शन बी NH3 में। नाइट्रोजन के जैविक स्थिरीकरण में N2 का अणु परिवर्तित किया जाता है NH3 में। किस फाइला में सबसे अधिक डाइवर्सिटी है? ऑप्शन है प्रोटोजोआ, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा या कार्डेटा। तो दिए गए में सबसे अधिक डाइवर्सिटी है वह है ऑप्शन सी आर्थ्रोपोडा में। फिलाडेल्फिया क्रोमोसोम निम्न में से किस रोग से ग्रसित रोगी में पाए जाते हैं? ऑप्शन है इंसोम्निया, ल्यूकेमिया, हेपेटाइटिस या एल्बिनिज्म। इसका सही उत्तर option B leukaemia. Philadelphia chromosome leukaemia रोग से ग्रसित रोगी में पाए जाते हैं।
एक व्यक्ति सही दृष्टि के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करता है, आपके अनुसार उसके लेंस ना प्रयोग करने से वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? प्रश्न में लिखा है एक व्यक्ति सही दृष्टि के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करता है, मतलब उसे दूरदृष्टि दोष है और दूरदृष्टि दोष में दूर की वस्तुएं सही दिखाई देती है लेकिन निकट की वस्तुएं धुंधली नजर आती है और इस दूरदृष्टि दोष के निवारण के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न में पूछा है आपके अनुसार उसके लेंस ना प्रयोग करने से वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? ऑप्शन है रेटिना के पीछे, अंध बिंदु पर, रेटिना के सामने या पीत बिंदु पर। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए रेटिना के पीछे। एक व्यक्ति सही दृष्टि के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करता है, आपके अनुसार उसके लेंस न प्रयोग करने से वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा रेटिना के पीछे। अगला प्रश्न है, मनुष्य में माइटोकॉन्ड्रिया किसे छोड़कर अन्य सभी में पाए जाते हैं? दिए गए ऑप्शन में इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एरिथ्रोसाइट्स। बाकी तीनों ही ऑप्शन लिकोसाइट्स, हेपेटोसाइट्स और एडिपोसाइट्स, इन तीनों में ही माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं। एक बंद संवहन पुल में दिए गए ऑप्शन में इसका सही उत्तर ऑप्शन डी एधा नहीं पाया जाता। Cambium is not present in a closed vascular bundle. Prop root या स्तंभ जड़ें हैं। ऑप्शन है अपस्थानिक जड़ें, मूसला जड़ें, फेसिकुलेटेड जड़ें या द्वितीयक जड़ें। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अपस्थानिक जड़ें। प्राप रूट या स्तंभ जड़ें हैं अपस्थानिक जड़ें। वायरस विषाणु बने होते हैं। ऑप्शन है आरएनए या डीएनए तथा प्रोटीन्स के, आरएनए एवं डीएनए के, आरएनए डीएनए तथा प्रोटीन्स के या आरएनए या प्रोटीन्स के। तो दिए गए ऑप्शन में इसके सही उत्तर है ऑप्शन ए आरएनए या डीएनए तथा प्रोटीन्स के। वायरस विषाणु बने होते हैं आरएनए या डीएनए तथा प्रोटीन्स के। रिब्स जुड़ती है। ऑप्शन है स्केपुला से, स्टर्नम से, क्लेविकल से या इलियम से। इसके सही उत्तर है ऑप्शन बी स्टर्नम से। रिब्स जुड़ती है स्टर्नम से। सी फोर चक्र में कितने एटीपी की आवश्यकता होती है? ऑप्शन है अठारह, तीस, छत्तीस या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तीस। सी फोर चक्र में तीस एटीपी की आवश्यकता होती है। एमाइलोलाइटिक एंजाइम्स उत्पन्न होता है। ऑप्शन है लार ग्रंथियों एवं यकृत से, आमाशय एवं यकृत से, आमाशय एवं अग्नाशय से या लार ग्रंथियों एवं अग्नाशय से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी लार ग्रंथियों एवं अग्नाशय से। एमाइलोलाइटिक एंजाइम्स उत्पन्न होता है लार ग्रंथियों एवं अग्नाशय से। एनोस्मिया होता है। ऑप्शन है कान के रोग से संबंधित, आंख के रोग से संबंधित, जिह्वा के रोग से संबंधित या घ्राण संवेदन का ह्रास।
तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी घ्राण संवेदन का ह्रास। एनोस्मिया होता है घ्राण संवेदन का ह्रास या loss of sense of smell. वृक्क द्वारा उत्सर्जन के अतिरिक्त कौन सा कार्य किया जाता है? ऑप्शन है परासरण नियमन, ताप नियमन, हार्मोन नियमन या स्पर्मेटोजेनेसिस। इसके सही उत्तर है ऑप्शन ए परासरण नियमन। वृक्क द्वारा उत्सर्जन के अतिरिक्त परासरण नियमन कार्य किया जाता है। कृत्रिम वर्गीकरण पद्धति का उदाहरण है। ऑप्शन है बेंथम एवं हुकर की वर्गीकरण पद्धति, एंगलर एवं प्रांटाल की पद्धति, हचिनसन की पद्धति या लिनियस की पद्धति। सही उत्तर है ऑप्शन डी लिनियस की पद्धति। कृत्रिम वर्गीकरण पद्धति का उदाहरण है लिनियस की पद्धति। वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स किस संधि पर स्थित होता है? ऑप्शन है बृहत आंत्र और क्षुद्रांत्र, क्षुद्रांत एवं ग्रहणी, गुदा एवं मलाशय या जठर और ग्रहणी। सही उत्तर है ऑप्शन ए बृहत आंत्र और क्षुद्रांत। वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स बृहत आंत्र और क्षुद्रांत संधि पर स्थित होता है। मधुमक्खी कुछ समय के लिए नेक्टर एकत्र करती है। ऑप्शन है आमाशय में, लार ग्रंथि में, क्रॉप में या मुंह में। सही उत्तर है ऑप्शन ए आमाशय में। मधुमक्खी कुछ समय के लिए नेक्टर एकत्रित करती है आमाशय में। निम्न में से कौन ग्लाइकोलिसिस का उत्पाद नहीं है? ऑप्शन है पायरुविक अम्ल, दो एडीपी, चार एटीपी या दो एनएडी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी दो एनएडी। बाकी तीनों ऑप्शन पायरुविक अम्ल, दो एडीपी और चार एटीपी, ये तीनों ही ग्लाइकोलिसिस का उत्पाद है। एक कोशिका की क्षमता जिसके द्वारा उससे एक पूर्ण जीव का निर्माण होता है उसे कहते हैं। ऑप्शन है उत्परिवर्तन, पुनरुद्भवन, टोटीपोटेंसी या अंगजनन। सही उत्तर है ऑप्शन सी टोटीपोटेंसी। एक कोशिका की क्षमता जिसके द्वारा एक पूर्ण जीव का निर्माण होता है उसे कहते हैं टोटीपोटेंसी। एलेंटायस का कार्य है। ऑप्शन है श्वसन, उत्सर्जन, पोषण व उत्सर्जन या धक्के से रक्षा। तो दिए गए ऑप्शन में एलेंटायस का कार्य है वह है ऑप्शन बी उत्सर्जन। यकृत का पुनरुद्भवन है। ऑप्शन है ईपीमार्फोसिस, रिपीरेटिव रीजनरेशन, मेटामार्फोसिस या मार्फोजेनेसिस। सही उत्तर है ऑप्शन बी रिपीरेटिव रीजनरेशन। यकृत का पुनरुद्भवन है रिपीरेटिव रीजनरेशन। एक पारिस्थितिक तंत्र में बैक्टीरिया भूमिका अदा करता है। ऑप्शन है उपभोक्ता का, उत्पादक का, अपघटक का या उपरोक्त में से कोई भी।
सही उत्तर है ऑप्शन सी अपघटक का। एक पारिस्थितिक तंत्र में बैक्टीरिया भूमिका अदा करता है अपघटक का। ट्रांसएमिनेशन की क्रिया होती है। ऑप्शन है यकृत में, वृक्कों में, हृदय में या उपरोक्त सभी में। ट्रांसएमिनेशन की क्रिया होती है ऑप्शन ए यकृत में। एक शिशु का जन्म एक छोटी पूंछ सहित हुआ, यह किसका उदाहरण है? ऑप्शन है मेटामॉर्फोसिस, एटाविज्म, उत्परिवर्तन या इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी एटेविज्म। एक शिशु का जन्म एक छोटी पूंछ सहित हुआ, यह उदाहरण है एटेविज्म का। एक वृक्ष इकोसिस्टम का संख्या का पिरामिड होता है। ऑप्शन है अधिकतर खड़ा परंतु कभी-कभी उल्टा, हमेशा सीधा खड़ा, हमेशा उल्टा, उल्टा या खड़ा दोनों हो सकता है। सही उत्तर है ऑप्शन सी हमेशा उल्टा। एक वृक्ष इकोसिस्टम का संख्या का पिरामिड होता है हमेशा उल्टा। प्रकाश संश्लेषण केल्विन चक्र के दौरान निम्न में से कौन कार्बन डाइऑक्साइड CO2 का ग्राही होता है? दिए गए ऑप्शन में इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रिवुलोज डाइफॉस्फेट। प्रकाश संश्लेषण केल्विन चक्र के दौरान ribulose diphosphate carbon dioxide CO2 का ग्राही होता है। कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम शब्द को प्रस्तावित किया था। ऑप्शन है M W Beijerinck, W M Stanley, D J Ivanovsky या रॉबर्ट हुक ने। सही उत्तर है ऑप्शन ए एम डब्ल्यू बीजेरिंक ने। कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम शब्द को प्रस्तावित किया था एम डब्ल्यू बीजेरिंक ने। समजात अंग से क्या निष्कर्ष निकलता है? ऑप्शन है कन्वर्जेंट विकास, डाइवर्जेंट विकास, पीडोजेनेसिस या प्रोडिगेलिटी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी डाइवर्जेंट विकास। समजात अंग से निष्कर्ष निकलता है डाइवर्जेंट विकास। कौन सा एक अन्य से अलग है? ऑप्शन है एलियम सेपा, एरिकिस हाइपोजिया, ब्रेसिका जंसिया या हेलिएंथस एनस। तो दिए गए ऑप्शन में अलग है वह है ऑप्शन ए एलियस सेपा। किनके द्वारा पारिस्थितिक पिरामिड धारणा को विकसित की गई थी? ऑप्शन है ओडम, टेंसले, हिकेल या एल्टन। सही उत्तर है ऑप्शन डी एल्टन के द्वारा। एल्टन के द्वारा पारिस्थितिक पिरामिड धारणा को विकसित की गई थी। पृथ्वी पर प्रथम जीवन था। ऑप्शन है साइनोबैक्टीरिया, ऑटोट्रॉप्स, फोटोऑटोट्रॉप्स या कीमोहेटरोट्रॉप्स।
तो दिए गए ऑप्शन में इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी कीमोहेटेरोट्रॉप्स। पृथ्वी पर प्रथम जीवन था कीमोहेटेरोट्रॉप्स का। अगला प्रश्न है, वामावर्त डीएनए है, ऑप्शन है A DNA, B DNA, C DNA या जेड डीएनए। तो लेफ्ट हैंडेड डीएनए है वो है ऑप्शन डी जेड डीएनए। त्वचा में उपस्थित रोम, दिए गए ऑप्शन में इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए व्युत्पन्न होते हैं एपिडर्मल से एवं बनी होती है मृत कोशिका से। त्वचा में उपस्थित रोम व्युत्पन्न होते हैं एपिडर्मल से एवं बनी होती है मृत कोशिका से। व्याख्याता पंचायत जीव विज्ञान भर्ती परीक्षा 2017 में जब यह एग्जाम हुआ था तो जीव विज्ञान से 100 प्रश्न पूछा गया था। पार्ट टू में हम बात करेंगे इक्यावन से 100 तक के प्रश्नों के बारे में। Thanks for watching. जय हिंद।